So the question is, let L, R, C and V represent inductance, resistance and capacitance and voltage respectively. The dimension of L divided by RCV. तो आपको L divided by RCV का डायमेंशन बताना है। तो मैं आपको बता चुका हूं बेटा ऑलरेडी, आपको क्या करना है, इन सबको potential, work, sorry work, force और चार्ज तक तोड़ना है। अब देखने वाली बात यह है कि L R C इनके अंदर ही पोटेंशियल आता है। कैसे आता है बेटा? inductance के लिए आप क्या करते हैं, inductance के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है आपका, L D I by D T. R होता है बेटा V is equal to I R, यहां से याद रखना था आपको, और C Q is equal to C V से आपको याद रखना था, ठीक है। तो पहले पोटेंशियल डालते हैं, क्या कुछ निकल जाता है। तो L is equal to क्या हो जाएगा आपका, V D T divide by D I, इसको ऐसे ही लिखो, इंटू are कितना हो जाएगा बेटा आपका, V divide by I, तो आई ऊपर चला गया, सिंपल सी बात है। C कितना हो जाएगा, Q divide by V, तो डिवाइड बाई V है तो V ऊपर चला गया और नीचे V ऑलरेडी है। I hope ये आपको ए बाई बी करना आता होगा, अदरवाइज आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे फिर ए बाई बी करके। तो ये बेटा डी आई हो या आई हो, इसका डायमेंशन सेम होता है। ये पोटेंशियल ये पोटेंशियल से कट गया, ये पोटेंशियल इस पोटेंशियल से कट गया, यहाँ बचता है डी टी, तो डी टी का डायमेंशन हो जाता है टी और चार्ज का डायमेंशन हो जाता है ए टी। तो ये टी से टी खत्म हुआ, तो ए से नीचे ऊपर आया तो क्या जाएगा आपका ए इनवर्स, या फिर हो सकता है आपको फाइनल आंसर करंट इनवर्स भी मिल जाए, ठीक है।